मध्य कालीन, निर्गुन संथ, कबीर डास के दोहों में काया योग, रहस्य वाद, जीव वाद, निर्गुन वाद, एवं परम्तत्त रूप, राम, आधी अनेक सिधानतों की छलक लेती हैं मूनतह कबीर अध्वयत देदांती है, कबीर का ब्रह्म मात्र निर्गुन नहीं है, निर्गुन होते हुए भी कबीर, दया, करुणा, प्रेम और भावना के पुंज है, संत कबीर की साधना में ज्ञान और वक्ति का अपुर्व मिश्वन है, अपुर्व मिलन है धोम, आदंबर, बाहरी दिखावा, इन सभी चीजों के कत्तर विरोधी कभीर दासी रहे, उन्होंने समाज के उन सभी आदंबरी पंथों और संप्रदायों पर चोट किया है, जो बाहरी दिखावा के पक्षिथा रहे, दिखावा का मतलब समझ नहीं हो, दिखावा, जो हम है नहीं, वैसा दिखने की कोशिश करना, वही दिखावा है, आदंबर उसी को कहते हैं, बाल, मुडा लेने से कोई संत नहीं हो जाता, वस्त धन्ना लेने से कोई सपीर नहीं हो जाता, डाधी रख लेने से कोई साधू नहीं हो जाता, कमीर रासी इसको आदंबर मानते रहे हम स्वयंग अपने कर्मों का मुल्यांकर नहीं करते हैं परन्तु दूसरों के कमियों को तुपियों को देखते फिरते हैं अपने घर को अपने आचरन को नहीं सुधारते पर दूसरों से यही आशा रखते हैं हम अपनी कम्यों को नहीं आखते अपनी छित्रों को नहीं देखते लेकिन दूसरे के छित्रों को बड़ा करने में मश्बूर रहते अपने अब गुणों को देखना तो दूर सुनना तक पसंद नहीं करते वहीं दूसरों के गुणों को भी अब गुणों में परिवर्थित करने के लिए लगे रहते हैं कुछक्र रस्ते रहते हैं कभीरदास जी इन सभी आदमरों के विरोगी थे उनका कहना था कि तुम जैसे हो वैसे ही दिखो अपने आपको जूठई स्रिंगार में बत लाओ बनाओ स्रिंगार यह आदम बढ़ है महान संत कभी कभीरदास जी का जन संबत 1456 के जेश्ठमास के सुकल पक्षे पुर्णिमा के दिन हुआ था उनके जन और मिर्टिल किती विवादी थे ब्राम्हन पुल में जन मिलिये कभीरदास जी का पालन पोशन मुसलिम परिवार में जुलहा परिवार में हुआ यही कारण है कि कभीरदास में दोनों सलस्कारों का मिश्वन है एक बार परिष्थितियों से उब कर कभीरदास जी बैरागी हो गए और वन वन भटकते रहे पर जब उन्हें वेकस्त वन में भी प्रतित हुए तो घर रहकर ही उन्होंने वास्तविक विरत्त जीवन अपना लिया और वही जीवन व्यतित करने लगे वे शरीर से ही नहीं, मन से बैगा दूँ थे सच्छे मन के पुजारी थे संत कभीर दास जी अपने संपूर्ण जीवन में अपने को कभी किसी धर्म या किसी पंथ से नहीं जोड़ा कभीर सच्छे साधक और संत सच्छे संत थे योगी थे आज के वर्तमान्तरी प्रेक्ष में जब आज संपूर्ण समाज जाति धर्म रंग भेद वर्न भेद में बट्टा नजर आ रहा है समझ रही हो कि जाति भेद हमारा जाति क्या है हम उसी जाति को हम चाहेंगे यही होता है जाति कि घर्म हम जिस द्रम को मानते हैं हम उसी द्रम के लोगों से प्यार करें लोगों से द्तनि फो Rossi कि ख्राब मानके कबीर दाश जी की भावना कबीर दाश जी की विचार भारा अत्यंती आज की परिक्रेक्ष में उप्योगी सिध्य हो रही है कबीर ने आदंबर युक्त जीवन पर खताक्ष करते हुए निनलिकित पंक्तियों को उध्रित किया है और सुने कि कबीर दाश जी ने किस तरह से सम नमाज के आदम्बरों पर चूट किया है मन नहीं रंगा लेकिन हमारा वस्त रंग है हम के रुए रंग में रंग है मन न रंगाए रंगाए जो कि कप्डा आसन माँ बंदिर में बैठे आसन माँ बंदिर में बैठे ब्रम्भ चाणी पूजन लागे पथगा नहीं रंगाए रंगाए जो कि कप्डा है हम मंदिर में आसन मार कर बैठ जाते हैं पथर को बुझने में विश्वास रखते हैं लेकिन मन में सद्धा नहीं को स्कित है ओ मान ना जंगाए नगाए जोगी कप्डा है कन्वा फड़ाए जोगे जत्वा बढ़ाए कान में छेथ करके बुंदलत का लिया जत्व जता को अपने केश को बढ़ा लिया कन्वा फड़ाए जोगे जत्वा बढ़ाए दाधी पढ़ाए जोगी हो गए पत्त रा मन ना रंगाए रंगाए जोगी कप्डा किस तरह से संभोधित किया है कभी राजी ने कि दार ही बढ़ाए जोगी उस तरह लगते हैं जैसे बकडा लगता है ओ मन ना रंगाए रंगाए जोगी कपड़ा जंगल जाए जोगी भुनिया रमाए भुनी रमाया आग लेकर के बैठ गया ताप ने और उसके राख तो शरीर पे मल लिया जंगल जाए जोगी भुनिया रमाए ताम चराए जोगी हो गए हिचिरा ताम चराए जोगी हो गए हिचिरा मन ना रंगाए रंगाए जोगी कपड़ा मन ना रंगाए जोगी कपड़ा जोगी मत्वा मुडाए जोगी मत्वा मुडाए जोगी कपड़ा जंगाए मत्वा मुडाए जोगी मत्वा जोगी कपड़ा जंगाए कीता बाच्च के हो गए लब लाँ मन न रंगाए रंगाए जोगी कपड़ा रंगाए जोगी कपड़ा कपड़ा मन न रंगाए रंगाए जोगी कपड़ा कह तिल कभी, सुनो भाई साथ हो जम तरवाजा, पॉंधल जैस्ट्यक फक्डा मान्य ना रगाए, रंगाय जोगी कपडा रंगाय जोगी कपडा, रंगाय जोगी कपडा